चलिए देखते हैं use of CTRL+F shortcut key in MS Word. यहाँ पे जो एफ है इसका मतलब है फाइंड करना, फाइंड आउट करना किसी वर्ड को। जैसे डॉक्यूमेंट में जो अगर आपको कोई एक वर्ड जो ढूंढना हो कि कहाँ कहाँ पर जो ये लिखा है, या नेक्स्ट वर्ड जो अगर आपको जैसे एक वर्ड मिल गया उसके बाद कहाँ पे लिखा है वो जो वो एक एक करके जो है बताएगा, या दो पेजेज हो तीन पेज हो जितने मर्जी पेजेज हो ये जो वो बताएगा कि वो वर्ड जिसको आप ढूंढना चाहते हो वो जो वो कहाँ कहाँ पर लिखा है। जैसे यहाँ पे जो मैंने CTRL+F के बारे में ही लिखा है तो मैं सिंपली जो यहाँ पे कंट्रोल यहाँ पे देखिए और एफ जो वो यहाँ पे है, तो आपको जो वो कुछ इस तरह से फिर लिखा हुआ आ, एक इंटरफेस जो दिखाई देगा। यहाँ पे आपको जो भी ढूंढना है, जैसे मेरे आ, इस पैराग्राफ में, वैसे इस पैराग्राफ में जो मैंने आ, इसके बारे में ही लिखा है कि CTRL+F का यूज़ जो वो क्यों किया जाता है। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि यूज वो बहुत बार है, देखिए इसी एक पैराग्राफ में। तो मैं जो वो फाइंड क्या करना चाहता हूँ यू, तो मैंने टाइप कर लिया वाई ओ और यू। देखिए यहाँ पे आपको जो वो यू लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो इसको जो वो फाइंड करना है। तो आप देखिए यहाँ पे मैं जो है ना इसको जो थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ ताकि आपको जो यहाँ पे दिखे। सबसे पहले है रीडिंग हाईलाइट, तो जहाँ जहाँ लिखा होगा वहाँ पे वहाँ वहाँ पर जो वो हाईलाइट हो जाएगा। तो जैसे मैंने रीडिंग हाईलाइट पे किया तो आपको जो वो हाईलाइट ऑल दिख रहा है, इस पर जैसे क्लिक किया देखिए यू जहाँ जहाँ लिखा है वहाँ पर वहाँ पर जो वो हाईलाइट हो चुका है। जैसे यहाँ पे लिखा है फाइंड इन नेक्स्ट, तो फाइंड इन मेन डॉक्यूमेंट, जो भी मेन डॉक्यूमेंट है उसमें जो आपको वो सारे यू जो वो दिख जाएंगे। नेक्स्ट है फाइंड नेक्स्ट, तो फाइंड नेक्स्ट का मतलब है जैसे एक यू को आपने ढूंढ लिया, फिर जो वो नेक्स्ट, जैसे इस पर जब वो क्लिक करते जाएंगे तो नेक्स्ट नेक्स्ट वो बताता जाएगा। देखिए चार जो वो आपको यहाँ पे यू दिखाई दे रहे हैं, तो आपको जो वो नेक्स्ट करते करते जो वो जैसे पहले इसको बताएगा, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, तो कुछ इस तरह से जो वो इसका हम यूज़ करते हैं MS-word में।